हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरी चैनल में स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2019 की Telugu language court room action comedy drama film Tenali Ramakrishna BA BL का, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम से रिलीज किया गया है। फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है जी नागेश्वरा रेड्डी ने। लीड रोल में देखने को मिलेंगे Sundeep Kishan, Hansika Motwani और Varalaxmi Sarathkumar. कहानी की बात करें तो तेनाली, जिसका रोल प्ले कर रहे Sundeep Kishan, जो एक स्मॉल टाइम लॉयर है और वो एक बड़े केस के फिराक में है, जिसकी वजह से वो लाइफ में सेटल हो सकता है। जैसे ही फिल्म की कहानी थोड़ी आगे बढ़ती है तब तेनाली को एक लड़की से प्यार हो जाता है और वो लड़की भी लॉयर है, जिसका रोल प्ले कर रही है Hansika Motwani. लेकिन तेनाली का वो रिलेशन लड़की के पिता को मंजूर नहीं है, जिसका रोल प्ले करे मुरली शर्मा। और उसके बाद तेनाली प्लानिंग करके अपने लवर के डेट को एक सबक सिखाने का सोचता है, लेकिन जब वो अपने प्लान को अंजाम देने जाता है तब उसके सामने एक शॉकिंग ट्रूथ आ जाता है और वो शॉकिंग ट्रूथ Varalaxmi नाम की इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ जुड़ा हुआ है। तो अब वो सच क्या है, Varalaxmi कौन है और वो क्रिमिनल सेटअप के साथ किस तरह से कनेक्टेड है और तेनाली इन सभी प्रॉब्लम को किस तरह से हैंडल करेगा और सॉल्व करेगा, यही सब सवालों के जवाब फिल्म की कहानी बनाती है। डायरेक्टर नागेश्वरा रेड्डी की कहानी तो काफ़ी बढ़िया थी, लेकिन उसके ऊपर उनकी पकड़ उतनी मजबूत नहीं थी। उनका नरेशन में हमें थोड़ी कमी नज़र आ जाती है। वैसे तो उन्होंने फिल्म का फर्स्ट हाफ काफ़ी बेहतरीन वे में स्टार्ट किया हुआ था। वहाँ पे जो कॉमेडी सीन्स देखने को मिलते हैं, जिस तरह से कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया हुआ है, वो सभी चीज़ें बढ़िया तरीके से एक फ्लो में जा रही होती है। उसके बाद फिल्म के फर्स्ट हाफ में एक बढ़िया सा ट्विस्ट हमारे सामने देखने को मिलता है, उसको भी काफ़ी बढ़िया तरीके से हैंडल किया हुआ था। और उसके बाद सेकंड हाफ, सेकंड हाफ में एक बढ़िया सा ट्विस्ट देखने को मिलता है और उसके बाद हम सोचते हैं कि इसके बाद काफ़ी बेहतरीन चीज़ें हमें देखने को मिलने वाली है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। उसकी जगह फिल्म ज़्यादा डाउन हो जाती है और कुछ ऐसी सिली कॉमेडी देखने को मिलती है। फिल्म में एक जो रिलेटेबल ड्रामा होना चाहिए उसकी भी कमी नज़र आ रही थी। साथ ही में लॉजिक बिना वाले सीन काफ़ी देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा हम फिल्म के सेकंड हाफ में वो ट्विस्ट के बाद एक बेहतरीन कोर्ट रूम ड्रामा एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, लेकिन वो उतना बेहतर हमारे सामने नहीं देखने को मिलता है। और सेकंड हाफ में जिस तरह से विटनेसेस को ट्रीट किया हुआ है, उन विटनेसेस के कैरेक्टर के साथ जिस तरह से कॉमेडी जनरेट की हुई है, उन सभी सिचुएशन में वो कॉमेडी काफ़ी सिली नज़र आ रही थी और फिल्म के लेवल को काफ़ी डाउन करती हुई नजर आती है। फिल्म में जो आपको कॉमेडी देखने को मिलती है वही पुरानी स्लैपस्टिक कॉमेडी है, जो खास करके मास ऑडियंस को तो ज़रूर पसंद आएगी, लेकिन दूसरी उसके अलावा की ऑडियंस है वो शायद उसके साथ उतनी कंफर्टेबल नज़र नहीं आएगी। उनको थोड़ा वो कॉमेडी ओवर the top नज़र आएगा। और इसी तरह से डायरेक्टर फिल्म का सेकंड हाफ वही सिली और फ्लैट नोट के साथ ख़त्म कर देते हैं।
इसके अलावा फिल्म का सेटअप काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में क्रिएट किया हुआ था। कैमरा वर्क आपको काफ़ी बढ़िया नज़र आ जाएगा। साथ ही में जो कोर्ट रूम सेटअप देखने को मिलता है, कर्नूल सिटी को जिस तरह से हमारे सामने शोकेस करके दिखाया हुआ है, वो वो सभी चीज़ें रियलिस्टिक और नेचुरल मैनर में हमारे सामने पेश की हुई है। डायलॉग्स की बात करें तो वो थोड़े विटी थे और डायलॉग्स हमें हंसाने में ज़रूर कामयाब रहे थे। फिल्म की एडिटिंग डिसेंट देखने को मिलेगी। एडिटर ने खास करके रन टाइम के ऊपर काफ़ी बढ़िया ध्यान दिया हुआ है। फिल्म को काफ़ी क्रिस्प रखा हुआ है। म्यूजिक दिया हुआ है साई कार्तिक ने, जिन्होंने काफ़ी इंप्रेसिव काम किया हुआ है। उनका बैकग्राउंड स्कोर काफ़ी सुपर्ब नज़र आ रहा था। सभी सीन को काफ़ी बेहतर वे में आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा था। परफॉर्मेंस की बात करें तो Sundeep Kishan जो लीड रोल प्ले करते हुए नजर आते हैं और उन्होंने पूरी फिल्म को अपने कंधे पे अकेले ही आगे बढ़ाया हुआ है। उनकी कॉमेडी फिल्म में काफ़ी बढ़िया थी। सुपर्ब टाइमिंग के साथ साथ उनकी जो एक्शन सीक्वेंस में पकड़ थी वो भी काफ़ी इंप्रेसिव नजर आ रही थी। इसके अलावा मुरली शर्मा के साथ जितने भी कोर्ट रूम सीन उन्होंने शेयर किए हुए वो काफ़ी बढ़िया थे। वहाँ पे उनकी एक्टिंग काफ़ी सुपर्ब नज़र आ रही थी। Hansika Motwani जो फिल्म में काफ़ी ब्यूटीफुल नज़र आ रही थी, उनका जो मेकओवर किया हुआ था वो बढ़िया था। साथ ही में लेडी लॉयर के रूप में उन्होंने बढ़िया तरीके से Sundeep Kishan के रोल को सपोर्ट किया हुआ था। मुरली शर्मा जिनको एक मीठी रोल मिला हुआ था, ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी उन्होंने इतने मीठी रोल प्ले किए हुए हैं और वो आसानी से इसको इम्प्रेसिव वे में हमारे सामने पेश करते हुए नजर आते हैं। सप्तगिरी जो कॉमिक रोल के लिए जाने जाते हैं और इस फिल्म की उनकी कॉमेडी आपको ज़रूर पसंद आएगी। पोसानी कृष्णा मुरली के साथ जितने भी सीन क्रिएट किए हुए सप्तगिरी के, वो सभी सीन आपको ज़रूर हंसाने में कामयाब रहेंगे। Varalaxmi Sarathkumar जो विलन का रोल प्ले करती हुए नजर आती है और उन्होंने अपना रोल काफ़ी बढ़िया तरीके से हैंडल किया हुआ था। डायरेक्टर ने उनके कैरेक्टर को काफ़ी बढ़िया तरीके से स्टार्ट किया हुआ था। बढ़िया स्टार्ट मिलने के बाद सेकंड हाफ में उनका कैरेक्टर उतना मजबूत नहीं देखने को मिलता है, उतना बेहतर वे में डायरेक्टर हमारे सामने पेश नहीं कर पाते। तो मैं 2019 की Telugu language court room action comedy film Tenali Ramakrishna BABL को 5.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूं। Tenali Ramakrishna BA BL film खास करके मास ऑडियंस को ज़रूर पसंद आने वाली है। फिल्म में जो एक्शन और कॉमेडी दिखाई हुई है वो मास ऑडियंस को ज़रूर अट्रैक्ट करेगी। जिन लोगों को लाउड कॉमेडी पसंद आती है, साथ ही में उनके लिए प्लॉट मायने नहीं रखता है और लॉजिक भी उतना मायने नहीं रखता है, तो वो इस फिल्म से ज़रूर इम्प्रेस हो जाएंगे। लेकिन बाकी की ऑडियंस को ये एक बिलो एवरेज फिल्म लगेगी। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप ये फिल्म देखते हो तो देखने के बाद हमें comment करना कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.